हिंदी सिने जगत की एक कल्ट फिल्म है शोले, और उसी शोले का एक कल्ट डायलॉग है, ये सन्नाटा क्यों है भाई। जी हाँ, आजकल सन्नाटा, राजनीतिक सन्नाटा कुछ ज़्यादा फैल गया है। या यूं कहें कि जब सन्नाटा फैल जाए तो समझो, जब सन्नाटा फैल जाए तो समझो कि अल्फाज कुछ गहरे उतरे हैं दिल में। नमस्कार, मेरा नाम है pradeep chauhan और आप देख रहे हैं मेरा चैनल khabarahaat। बात समझनी है तो पूरी सुननी होगी और उसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब भी करना होगा। जी हाँ, जब से राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा शुरू की है तब से धीरे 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 भारत में राजनीतिक सन्नाटा पसरता जा रहा है। जी हाँ, राजनीतिक सन्नाटा किस लिए? मैं गुजरात या हिमाचल के विधानसभा चुनाव की बात नहीं कर रहा, मैं उस राजनीतिक सन्नाटे की बात कर रहा हूं जिस सन्नाटे में अक्सर केंद्र बिंदु Congress रहा करता था। राहुल गांधी अभी बात पूरी नहीं करते थे, उससे पहले ही उनके पप्पू बनाने की मुहिम शुरू हो जाती थी। लेकिन पिछले कुछ दिनों से आपने देखा कि उनकी किसी भी बात पर बीजेपी तो छोड़िए और कोई क्षेत्रीय दल भी कोई रिएक्शन नहीं दे रहा, ना ही उनकी यात्रा को लेकर किसी तरह का कोई भी प्रतिक्रिया किसी भी नेता से आ रही है। चलो, बीजेपी की बात समझ में आती है कि उन्हें Congress के साथ मुकाबला है, Congress को अपना दुश्मन मानती है, तो वो इससे ज़्यादा तवज्जो नहीं देना चाहते। लेकिन बाकी विपक्षी पार्टियों को क्या हुआ? कहाँ गई ममता बनर्जी, कहाँ गए नीतीश कुमार, कहाँ गए तेजस्वी यादव, कहाँ गए सुखबीर बादल या चौटाला, कहाँ हैं अरविंद kejriwal? भारत यात्रा को लेकर सब जिप मुंह पे लगाए हुए हैं। क्यों? क्या उन्हें डर है किसी चीज़ का? क्या उन्हें यह डर है कि अगर वो यात्रा के समर्थन में बोलेंगे तो लगेगा उन्होंने राहुल गांधी की जो शीर्ष नेतृत्व है उसको स्वीकार कर लिया है, और अगर वो यात्रा के खिलाफ बोलते हैं तो उन्हें डर है कि उन्हें बीजेपी के खेमे में खड़ा कर दिया जाएगा? जी हाँ, काफ़ी हद तक ये बात सही हो सकती है, लेकिन मुझे उम्मीद थी कि अखिलेश यादव या तेजस्वी यादव जैसे जो Congress के पुराने सहयोगी रहे हैं और राहुल गांधी के साथ भी जिनके संबंध अच्छे रहे हैं, वो शायद कुछ ना कुछ बयान देंगे इस यात्रा को लेकर, लेकिन वहाँ भी शांति है। शरद यादव, उद्धव ठाकरे सब शांत हैं। स्टालिन का मानता हूँ, स्टालिन सहयोगी है, उन्होंने साथ भी दिया यात्रा के शुरू होने में, वो साथ खड़े थे तो उन्हें बोलने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन बाकी तो हैं, केसीआर भी कुछ नहीं बोल रहे हैं, चंद्रबाबू नायडू कुछ नहीं बोल रहे हैं, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी कुछ नहीं बोल रहे हैं। तो आखिरकार ये सन्नाटा क्यों है? इसकी वजह विपक्ष के दल की तो मैंने आपको सुना दी, लेकिन बीजेपी की क्या मजबूरी हो गई है कि इस पे चुप्पी साधी जाए? बीजेपी के प्रवक्ता गौरव भाटिया, संबित पात्रा या इनके जैसे और कई प्रवक्ता जो कोई लिहाज शर्म नहीं करते किसी पे भी पर्सनल अटैक करने में, वो भी फिलहाल बच रहे हैं भारत जोड़ो यात्रा पे सीधे प्रहार करने से।
मोर्चा किसने संभाला है? अकेले आईटी सेल के अध्यक्ष अमित मालवीय ने। जी हाँ, अमित मालवीय मालवीय ही हैं जो ट्वीट करके इस यात्रा को खारिज करने की कोशिश कर रहे हैं, या इस यात्रा में जो फोटोग्राफ जिस तरह से वायरल हो रही है उन फोटोज़ को खारिज करने में अमित मालवीय अकेले लगे हैं। ना अमित शाह कोई बयान दे रहे हैं, ना प्रधानमंत्री कोई बयान दे रहे हैं। मज़े की बात है कि अरविंद kejriwal जो कह रहे थे कि Congress ख़त्म हो चुकी है, Congress के सवाल लेना बंद कीजिए, उन्हें सीरियसली लेना बंद कर दीजिए, वो भी कुछ नहीं बोल रहे हैं, ना पक्ष में ना विपक्ष में। मुझे लगता है क्योंकि अमित मालवीय BJP IT cell के हेड हैं तो उनकी जिम्मेदारी तो बनती है, ये उनकी ड्यूटी है कि वो अपने आईटी सेल के द्वारा Congress की इस यात्रा को खारिज करने की कोशिश करते रहें और ये उन्हें आदेश भी होंगे। लेकिन इसके अलावा बाकी नेता इसलिए चुप हैं कि कहें तो क्या कहें। अब कल जिस तरह से सोनिया गांधी के जूतों के तस्मे बांधते हुए राहुल गांधी की फ़ोटो वायरल हुई, उसे भी BJP वालों ने कहा ये फ़ोटो ऑप था। अमित मालवीय ने ये ट्वीट करके कहा कि इस तरह का तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, इसे इतना महत्व देने की क्या ज़रूरत है। तो भाई अगर इतना महत्व इसको नहीं देना था तो जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी माता से मिलते हैं तो उसे इतना महत्व क्यों दिया जाता है। फिर मैं वही बात कहूँगा कि ना उस फोटो की अहमियत कम होती है, ना राहुल गांधी की फ़ोटो की अहमियत कम होती है, क्योंकि ये माँ बेटे के पर्सनल क्षण थे, माँ बेटे की बॉन्डिंग दर्शाती हुई फोटोग्राफ थे, तो हम दोनों ही फोटो को खारिज नहीं कर सकते। अब आप पहले ज़रा ये तस्वीर देखिए और इसमें जो बातचीत हो रही है वो सुनिए, फिर मैं आगे की बात करता हूँ।
क्या करती हो?
ಏನ್ ಮಾಡ್ತೀಯಮ್ಮ? Teacher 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 teacher.
No, no, she wants to put it. No, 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 no. She wants to keep it.
I'm very, very happy to see you.
What teacher are you?
ಯಾವ ಯಾವ subject? Kannada teacher. I am Kannada.
No, no, she wants a face to come. She's, uh, she's uh, worried about COVID. What teacher are you?
Kannada teacher.
How many, what, what class?
अब आपने देखा तो आप ही बताइए कि इस तस्वीर में साफ दिख रहा है कि राहुल गांधी यात्रा कर रहे हैं और एक महिला जो इस साइड में खड़ी थी खुद दौड़ के राहुल गांधी के पास आ रही है, उनसे गले मिल रही है और राहुल गांधी जो है वो बातचीत में उनसे पूछ रहे हैं आप क्या करते हैं, वो बताती है कि वो क्या है, वो अध्यापिका हैं और उनका मास्क बांधने में हेल्प करते हैं राहुल गांधी। तो ये फ़ोटो ऑप कैसे हुआ, ये प्लान्ड कैसे हुआ? ये तो प्लान नहीं हो सकता, क्योंकि कोई भी आदमी कह सकता है, चाहे जितना बड़ा जीनियस फोटोग्राफर, कोरियोग्राफर या डायरेक्टर हो, वो भी ऐसी चीज़ें प्लान नहीं कर सकता, ऐसी चीज़ें कोरियोग्राफ नहीं कर सकता। तो अब आप इसे भी फोटो ऑप कहेंगे तो इसका मतलब साफ है कि आपके पास बोलने के लिए कुछ ज़्यादा बचा नहीं है, क्योंकि यात्रा आपकी सरकार की स्टेट से होकर गुजर रही है, कर्नाटका से। बीजेपी के अलावा दूसरी पार्टियों के चुप रहने का कारण ये भी हो सकता है कि सीधे तौर पर राहुल गांधी की ये यात्रा उन्हें चैलेंज नहीं कर रही बहुत सारी पार्टियों को, सिवाय अरविंद kejriwal के। जी हाँ, अरविंद kejriwal को वो चैलेंज करेगी दिल्ली में आके, लेकिन वहाँ भी दरअसल इस यात्रा का मुख्य उद्देश्य बीजेपी को चैलेंज करना है। अरविंद kejriwal की वहाँ सरकार है तो इसलिए जाहिर सी बात है कि अरविंद kejriwal को चैलेंज ऑटोमेटिक हो जाता है। इसीलिए शायद हो सकता है ये सभी पार्टियां इंतज़ार कर रही हैं कि पाँच महीने में जब ये यात्रा पूरी हो तो उसका क्या निष्कर्ष निकलता है, उसका क्या सार निकलता है, किस मुकाम पे ये पहुंचती है, फिर रिएक्शन दिया जाए। या हो सकता है बहुत सारी पार्टियां इस चीज़ का भी इंतज़ार कर रही हों कि इसी यात्रा के दौरान होने वाले गुजरात और हिमाचल के चुनाव का क्या नतीजा निकलता है, उस पर भी बहुत निर्भर करता है। जी हाँ, उन्हीं विधानसभा चुनाव से याद आया मुझे अमित मालवीय का एक और ये ट्वीट देखिए, जिसमें उन्होंने लिखा है कि यात्राओं के सफल असफल होने का दरअसल पैमाना होता है चुनाव परिणाम। जी हाँ, चुनाव परिणाम कहाँ के? हिमाचल, गुजरात और दो और राज्यों के। जी हाँ, ये नैरेटिव अभी से बीजेपी आईटी सेल ने सेट करना शुरू कर दिया है। इस यात्रा को खारिज करने के लिए ये नैरेटिव बीजेपी को सेट करना ही पड़ेगा, क्योंकि वो जानते हैं कि ये यात्रा राहुल गांधी कर रहे हैं और राहुल गांधी इस यात्रा की वजह से ना गुजरात जा पाएंगे, ना हिमाचल जा पाएंगे, ना दूसरे राज्यों में जा पाएंगे। तो अगर कांग्रेस की इन राज्यों में हार होती है तो जाहिर सी बात है बीजेपी को एक मौका मिल जाता है उस यात्रा के असफल होने या सफल होने की जो भी सवाल होंगे उन सवाल उन पर जो भी बीच कांग्रेस उसमें से कहना चाहेगी उसके पलट सवाल खड़े करने के लिए। मैं भी मालवीय के इस ट्वीट से काफ़ी हद तक सहमत हूँ, क्योंकि दरअसल देखिए, आप यात्रा तो करेंगे पाँच महीने तक, तकरीबन तीन हज़ार सात सौ पचास किलोमीटर चलेंगे, कश्मीर में जाके ख़त्म करेंगे, लेकिन इस यात्रा का परिणाम भी तो कुछ निकलना चाहिए। इस दौरान राहुल गांधी यात्रा पे है तो गुजरात और हिमाचल की जिम्मेदारी किसकी है? अगला अध्यक्ष चुनने में अभी वक्त है, दस बारह दिन का वक्त है। क्या तब तक कांग्रेस को जो बाकी नेता हैं उन्हें गुजरात और हिमाचल नहीं संभाल लेना चाहिए? चाहे आम आदमी पार्टी जितना मर्जी क्लेम कर ले, लेकिन अंदर की बात यह है, खास करके कभी भी सर्वेज की बात आती है तो जो सट्टा बाजार का सर्वे होता है हमेशा अक्सर सही या सही के आसपास होता है, क्योंकि उसमें पैसा लगा होता है, वो कोई ऊपर ऊपर की सुनी बात नहीं करते। उस बाजार के भी मुताबिक दरअसल गुजरात में मुकाबला कांग्रेस और बीजेपी के बीच में ही है, आम आदमी पार्टी ने सिर्फ हवा बनाई है। अगर ऐसा है तो कांग्रेस को तुरंत गुजरात में जोर लगाना चाहिए। कम से कम जीतने की कोशिश करेंगे तभी तो बीजेपी को इतनी फाइट दे पाएंगे कि उन्हें सरकार बनाने में मुश्किल हो।
हिमाचल में बहुत अच्छा मौका है Congress के पास, अभी भी मैं कह रहा हूँ, हालांकि उन्होंने काफ़ी हद तक अपना मौका गंवाया है, अपना एडवांटेज कम किया है, लेकिन फिर भी बहुत अच्छा मौका है हिमाचल में Congress के पास वापस सत्ता में आने का, BJP को बेदखल करने का। तो वहाँ तुरंत Congress को जोर लगाना चाहिए। हिमाचल में मैं इसलिए कह रहा हूँ कि सबसे बड़ा मौका इसलिए है क्योंकि यहाँ के तकरीबन साढ़े तीन लाख, जी हाँ, साढ़े तीन लाख मतदाता जो हैं, तीस, तीस या पैंतीस लाख मतदाताओं में से, मुझे एग्जैक्ट डाटा नहीं पता, लेकिन इतना पता है कि तकरीबन साढ़े तीन लाख मतदाता सरकारी नौकर हैं। जी हाँ, वो मतदाता हैं जो सरकारी नौकरी करते हैं। और यहाँ पर बहुत सालों से ये सरकारी नौकरी वाले लोग जो कर्मचारी है वो डिमांड कर रहे हैं कि ओल्ड पेंशन स्कीम लागू की जाए, और Congress ने ये वादा किया है कि अगर वो सत्ता में आती है तो यहाँ पुरानी पेंशन स्कीम बहाल की जाएगी। साढ़े तीन लाख वो मतदाता है, यानी अगर एक के साथ दो और भी जोड़े तो तीन, एक घर से तीन वोट और जुड़ जाते हैं। जी हाँ, कहा जाता है कि एक सरकारी कर्मचारी तीन वोट अपने साथ और लाता है, यानी चार वोट हो जाते हैं, बारह तेरह लाख चौदह लाख वोट हो जाते हैं वो सीधे। Congress के पास वो एडवांटेज है। BJP ने अभी तक ओपीएस पे कोई भी वादा नहीं किया है, आम आदमी पार्टी ने किया है, लेकिन उनका यहाँ पर इतना जनाधार नहीं है। इसलिए Congress अगर जोर लगाए तो BJP को यहाँ पर हिमाचल में बेदखल कर सकती है सत्ता से, और गुजरात में नाको चने चबवा सकती है। लेकिन बशर्ते है कि अगर राहुल गांधी वहाँ बिजी हैं तो यहाँ बाकी नेतृत्व को काम करना होगा। यहाँ तब तक जब तक नया अध्यक्ष नहीं बनते, सोनिया गांधी को भी जिम्मेदारी लेनी होगी कि किसी न किसी की यहाँ ड्यूटी लगाए। प्रियंका गांधी शुरू करने वाली हैं चौदह तारीख से हिमाचल में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पर हिमाचल में चुनाव प्रचार का बिगुल फूंक चुके हैं परसों दशहरा से, कुल्लू के मशहूर दशहरा से। प्रियंका गांधी जा रही हैं हिमाचल चौदह तारीख को, चौदह तारीख से वो Congress का बिगुल फूंक रही हैं। इसी तरह से अब प्रियंका गांधी को ज़्यादा वक्त बिताना पड़ेगा हिमाचल में। साथ ही अन्य जो नेता है या जो नए अध्यक्ष बनते हैं उन्हें भी यहाँ की जिम्मेदारी ले लेनी चाहिए, तभी यात्रा जो है राहुल गांधी की वो सफल होगी। वरना पाँच महीने बाद क्या होगा? पाँच महीने बाद वही होगा जो मैं अक्सर कह रहा हूँ कि ब्रांड राहुल तो ऊपर जा रहा है। जी हाँ, ये तो तय है कि सभी सेफोलॉजिस्ट, सभी मार्केटिंग गुरु सब मान चुके हैं कि 2024 के लिए ब्रांड मोदी के मुकाबले में ब्रांड राहुल इस यात्रा के बाद ज़रूर खड़ा हो जाएगा। ब्रांड राहुल तो खड़ा हो जाएगा, लेकिन ब्रांड Congress नहीं खड़ा हो पाएगा, क्योंकि असल में ग्रैंड ब्रांड Congress का खड़ा होने के लिए ज़रूरी है कि चुनाव नतीजे भी उनके पक्ष में जाएं। हालांकि उससे पहले कहेंगे कि गुजरात, राजस्थान भी है, छत्तीसगढ़ भी है, लेकिन वहाँ पर साख ज़्यादा दाव पर Congress की है, क्योंकि Congress की सरकारें हैं। एक भी छूटी तो वहाँ ज़्यादा झटका लगेगा, लेकिन Congress का ब्रांड नहीं बनेगा, राहुल का ब्रांड बनेगा, तो ना फ़ायदा राहुल गांधी को होगा, ना ही फ़ायदा Congress को होगा।
उम्मीद करता हूँ आपको मेरा छोटा सा वीडियो पसंद आएगा। पसंद आएगा तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ ही बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा। और हाँ, कमेंट बॉक्स में जाकर राय और सुझाव ज़रूर दिया कीजिए। नमस्कार।